Radhe Radhe Dosto, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, दीपावली का त्यौहार दोस्तों और परिजनों के बीच मिठाई बांटकर खुशियां मनाने का पर्व है। यही नहीं, इस अवसर पर मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के साथ उनका आवाहन भी किया जाता है। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए और मां लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित करने के लिए दीपावली की रात को खास तौर पर मां लक्ष्मी का पूजन किया जाता है और मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय भी किए जाते हैं। दीपावली की रात को महानिशा भी कहा जाता है, यानी ऐसी रात जो वर्ष भर में सबसे महान हो। इस रात को मां लक्ष्मी को प्रसन्न करके आप अपने जीवन की धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप दीपावली की रात को अपनी तिजोरी में रखेंगे तो इससे आपके घर में वर्ष भर समृद्धि और खुशहाली बनी रहेगी। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से पैसों की कमी नहीं रहेगी। यह छोटी सी चीज है गोमती चक्र। गोमती चक्र गोमती नदी में पाए जाने वाले अल्पमौली कैल्शियम मिश्रित पत्थर हैं। इनके एक तरफ उठी हुई सतह होती है और दूसरी तरफ चक्र होता है। इन गोमती चक्रों को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। दीपावली की रात को लक्ष्मी पूजन के दौरान नौ गोमती चक्र लें। इन्हें माता लक्ष्मी जी के सामने लाल रंग के कपड़े पर रखें। माँ लक्ष्मी का पूजन करने के बाद गोमती चक्र पर कुमकुम और हल्दी से तिलक करें। फिर अक्षत और पुष्प अर्पित करें। इसके बाद भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम हिरी हिरी श्री लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। फिर लक्ष्मी पूजन के बाद अपने धन रखने के स्थान पर तिजोरी में कुमकुम से एक अष्टदल कमल बनाएं। उसके ऊपर एक लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। उस कपड़े पर उन नौ गोमती चक्र को स्थापित करें। फिर गोमती चक्र पर दोबारा से हल्दी कुमकुम से तिलक करें और अक्षत और पुष्प अर्पित करें। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी का रूप मानकर गोमती चक्र को प्रणाम करें और उनके सामने एक दिया जलाएं। जब तक दिया जला रहे तब तक अपनी तिजोरी खुली रखें। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी से अपने घर में सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें।
दिया पूर्ण होने के बाद तिजोरी बंद कर दें। दीपावली की रात लक्ष्मी पूजन के बाद नौ गोमती चक्र इस तरह से अपनी तिजोरी में स्थापित करने से वर्ष भर समृद्धि और खुशहाली बनी रहती है। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से पैसों की कमी नहीं रहती। अब अगली दीपावली पर आप फिर से इन गोमती चक्र को निकालें, इसी तरह से पूजन करें और फिर इसी तरह से स्थापित कर दें। इस उपाय को करने से भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं दूर होती हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.